दोस्तों, मैं मोहम्मद faraz malik, मैं इसरो के माननीय अध्यक्ष सोमनाथ जी से कहना चाहूंगा कि अगर हमारे चंद्रयान की तरफ से कोई सीक्रेट इंफॉर्मेशन इसरो को दी जाती है तो उस इंफॉर्मेशन को हमारे मीडिया से शेयर मत करना, क्योंकि किसी भी सीक्रेट इंफॉर्मेशन को हमारा देश का मीडिया किस तरह से बर्बाद कर सकता है, किस तरह से बात का बतंगड़ बना सकता है, हम सब लोग अच्छे से जानते हैं। chandrayan 3 की सॉफ्ट लैंडिंग चांद पर हो चुकी है। विक्रम लैंडर ने लैंडिंग करने के बाद अपने अंदर से प्रज्ञान रोवर को बाहर निकाला और प्रज्ञान रोवर चांद पर घूमकर इंफॉर्मेशन इसरो को भेज रहा है। जब से ये chandrayan 3 मिशन लॉन्च हुआ है और विक्रम लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग हुई है, तब से हमारा मीडिया टीआरपी, व्यूज और पैसे के चक्कर में पूरा पगला गया है। ऐसी ऐसी खबरें हमारे देश की जनता के सामने रख रहा है जो हजम होने वाली नहीं है। Can you believe this कि चांद पर कब्र है, चांद पर विक्रम लैंडर को, प्रज्ञान रोवर को एक कब्र मिली है? आपको यकीन होगा? लेकिन मीडिया ऐसी खबरें दिखा रहा है कि चांद पर इंसान की कब्र दिखाई दी है। किसकी है ये कब्र? जब ऐसी चीजें हमारे देश के लोगों के सामने आती हैं, वो भी इस वक्त में जब एक बड़ा मिशन कंप्लीट हुआ है, सक्सेसफुल हुआ है, तो लोग हैरानी के साथ ऐसी चीजें देखते हैं और यही टीआरपी, व्यूज, पैसा कमाने का जरिया बनता है। तो इसरो के सोमनाथ सर से मैं तो यही रिक्वेस्ट करूंगा कि किसी भी सीक्रेट इंफॉर्मेशन को इस मीडिया को तो बिल्कुल भी ना दें। ये कब्र वाली बात है क्या आखिर? आइए इसको भी थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। क्या वाकई में चांद पर किसी इंसान की कब्र है? ये खबर बहुत ज्यादा मीडिया पर चल रही है जब से ये मिशन सक्सेसफुली पूरा किया है। दोस्तों, आप लोगों को अगर साइंस में इंटरेस्ट होगा तो आप लोग हिस्ट्री भी जानते होंगे कि चांद पर सबसे पहला कदम neilarmstrong ने रखा था। नासा के वैज्ञानिक स्पेस यात्री neilarmstrong, तीन लोग ये एक साथ गए थे, लेकिन पहला कदम चांद पर neilarmstrong ने रखा था। चांद पर इनके साथ एक और इनके साथी उतरे थे, लेकिन जो तीसरा शख्स था इनके साथ, जो इनके साथ चांद तक गया था, उसने चांद पर कदम नहीं रखा था। वो चांद के ऑर्बिट में ही अपने क्राफ्ट के अंदर बैठकर चक्कर काटता रहा। दो टुकड़ों में बढ़ गया था क्राफ्ट, एक टुकड़ा चांद के ऊपर गया और सॉफ्ट लैंडिंग करने के बाद neilarmstrong चांद पर उतरे थे। पहला कदम उन्होंने रखा था, वहां पर एक उन्होंने बोर्ड लगाया था, एक अमेरिका का झंडा गाड़ा था और भी कुछ निशान वहां पर बनाए थे। उसके बाद जो ऑर्बिट में चांद की घूम रहा था एक यात्री, जो तीसरा गया था, वो उस टूटे हुए हिस्से को एक बार फिर से अपने शिप में जोड़ता है, अपने यान में जोड़ता है और उसके बाद फिर वो लोग धरती पर वापस आ जाते हैं। तो तीन लोग गए थे सबसे पहली बार चांद पर इंसान, लेकिन पहला कदम जो है वो neilarmstrong ने रखा था, इसलिए नाम उनका ज्यादा आता है। तो जब चांद पर पहला कदम neilarmstrong ने रखा तो आखिर कब्र किसकी है चांद पर? ये कब्र वाली बात कहां से आई, इसको भी जरा समझ लेते हैं। दोस्तों, दुनिया में एक अमेरिका के काफी महान वैज्ञानिक गुजरे हैं जिनका नाम था यूजीन मर्ले शूमेकर।
शूमेकर दुनिया के बहुत बड़े वैज्ञानिक माने जाते थे। नासा ने अंतरिक्ष में जितने भी अंतरिक्ष यात्रियों को भेजा था, उन सबकी ट्रेनिंग भी शूमेकर ने ही करवाई थी। शूमेकर खुद चांद पर जाना चाहते थे, लेकिन उम्र उनकी बहुत ज्यादा हो चुकी थी। यूटा और कोलोराडो में भी यूरेनियम की खोज सबसे पहले इन्हीं ने की थी। यूरेनियम की खोज करने वाले यही एकमात्र वैज्ञानिक थे। यही उनका पहला मिशन भी था। विज्ञान के क्षेत्र में शूमेकर ने बहुत काम किया, बहुत नाम कमाया, जिसके चलते हुए उस वक्त के अमेरिका के राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने शूमेकर को सम्मानित भी किया। शूमेकर की तमन्ना चांद पर जाने की थी। कई बार मिशन बनाए भी गए, तैयारी भी की गई, लेकिन उनकी उम्र ज्यादा होने की वजह से उनको चांद पर नहीं भेजा गया। एक एक्सीडेंट में उनकी मौत हो जाती है। सन 1997 में शूमेकर एक धूमकेतु की तलाश में जा रहे थे, कार से जा रहे थे, एक्सीडेंट हो जाता है और 1997 में उनकी मौत हो जाती है। शूमेकर एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, तो उन्होंने बहुत सारे बच्चों को भी साइंटिस्ट बनाया था, काफी सारे उनके स्टूडेंट्स थे। तो एक स्टूडेंट्स ने उनकी आखिरी तमन्ना को पूरा करने के लिए एक प्लान बनाया। उनको श्रद्धांजलि देने के लिए, उनकी आखिरी तमन्ना जो चांद पर जाने की थी उसको पूरा करने के लिए उनके एक स्टूडेंट ने नासा से संपर्क किया। नासा से संपर्क करने के बाद उसने कहा कि मैं शूमेकर की जो अस्थियां हैं उसको चांद पर पहुंचाना चाहता हूं। उनकी तमन्ना चांद पर जाने की थी, वो तो नहीं पहुंच पाए, लेकिन मैं उनकी कुछ अस्थियां जो हैं, जिस्म के टुकड़े, उसको मैं आसमान पर पहुंचाना चाहता हूं। नासा ने उस छात्र की बात मान ली और मिशन तैयार कर लिया। नासा ने 1998 में शूमेकर की अस्थियों को लूनार प्रोस्पेक्टर के जरिए चांद पर भेजा और चांद पर जाने के बाद उन अस्थियों को वहां पर बिखेर दिया गया। तो चांद पर शूमेकर की अस्थियां पहुंची हैं मरने के बाद, इसलिए हमारा देश का मीडिया चला रहा है कि चांद पर एक इंसान की कब्र मिली है। दुनिया का एक इकलौता इंसान जिसकी कब्र चांद पर बनी हुई है, ऐसी खबरें हमारे देश की मीडिया पर दिखाई जा रही हैं। जबकि लूनार प्रोस्पेक्टर के जरिए कई तरीके होते हैं चांद पर जाने के, चांद पर research करने के, तो लूनार प्रोस्पेक्टर के जरिए नासा ने कुछ अस्थियों को उनकी भेजा था और वहां पर जाकर वो बिखर गई, फैल गई होंगी, तो इसी को कब्र बताया जा रहा है कि इंसानी कब्र चांद पर मौजूद है। हालांकि कुछ साईफाई मूवीज देखने के बाद और भी लोगों ने कुछ अपने परिजनों की अस्थियों को चांद पर भेजने के लिए कुछ और कंपनियों से संपर्क किया, लेकिन उन कंपनियों ने पृथ्वी की दूसरी तीसरी कक्षाओं में ले जाकर उनकी अस्थियों को फेंक दिया, चांद पर नहीं पहुंच पाई। इसलिए क्योंकि अंतरिक्ष में जाने के बाद उस वातावरण को जो अस्थियां थी वो झेल नहीं पाई और जल गई। नासा जो है पूरी तैयारी के साथ मिशन भेजता है, सारी तैयारी होती है, इंसान को एक अलग तरह का ड्रेस पहनाया जाता है जिसकी वजह से वो चांद पर रुक सकता है, वरना मौत हो जाती है। तो नासा ने भेज दिया, लेकिन कुछ और कंपनियों ने भेजने की कोशिश की अस्थियों को, तो वो रास्ता में ही जल गई। तो ये है चांद पर इंसानी कब्र होने की पूरी सच्चाई। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को ये बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। जो साइंस के स्टूडेंट्स हैं उनको इससे काफी फायदा होगा, और हो सकता है कि साइंस पढ़ने वालों को ये बातें पहले से ही मालूम हो।
फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।